ओके अलो प्रेंट कैसे हो आप सब मैं हूँ विशी और आप देख रहें बॉन्टू इन्वेश यूट्यूब चैनल बजाज फाइनस एट परसंड की गिरावट लॉंग टम में दोका तो नहीं देगे ना चाहिए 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 कौन से इसके फंडामेंटल है और जरूर दबा दीजिए जिसको आपको मरें नोटिपिशन सबसे पहले मिल जाए एक्सिलेंट क्वालीटी का या श्टोक है एक्सिलेंट क्वालीटी बाइं मैनेजमेंट रिस ग्रोथ एंड कैपिटल स्टक्चर पो लॉंग टर्म इन्वेस्मेंट आप इसकी सैल्स ग्रोथ देख लीजिए 33.93% आप इसकी EBIT ग्रोथ देख लीजिए 35.08% आप इसकी net debt to equity ratio देख लीजिए 3.22 मतलब क्या होता जो यह बैंकिक और फाइनस वाले जो सेक्टर के स्टोक होते है उसमें क्या है कि net debt to equity ratio हम मैंसा हाई ही होती है अब हम इसके valuation के बारे में बात करेंगे very expensive valuation पर अभी यह trade कर रहा है आप इसकी PE ratio देख लीजिए 55.44% की इसकी PE ratio है आप इसमें EBIT to EBIT ratio देख लीजिए 19.53% की इसकी EBIT to EBIT ratio है आप इसमें ROCE देख लीजिए 30.62% की इसकी ROCE है आप इसमें ROE देख लीजिए 19.89% की इसकी ROE है अब हम इसके quarterly result के बारे में बात करेंगे, जो कि पिछले quarter से इसकी comparison होगे, अब इसमें net sales देख लीजे, पिछले quarter से इस quarter में 6.69% की एक upside आई हुए net sales में, अब इसकी net profit देख लीजे, जिसमें पिछले quarter से इस quarter में 11% की upside देखने को मिलीए, अब इसकी net operating profit margin देख लीजे, ज इसमें भी 1.74% की एक upside हमें देखने को मिली है, जो कि एक अच्छी बात है, अब हम इसमें promoter holding के बारे में बात करेंगे, आप देख लीजे, promoter ने अपने पास 55.17% की holding रखी हुए है, आप इसमें देख लीजे, FIS की holding है, 20.67% की holding FIS के पास है, mutual fund के पास 7.17% की holding mutual fund के पास कंपनी ने अपना एक भी श्टोक गिरवी नहीं रखा, मिन्स के कंपनी के place promoter holding zero है, अब हम आ चुके है budget finance के चार्ट के उपर, और चलिए जहानते इसमें कौन से level पर हमें buy करना चाहिए, जिससे हमें long term में बढ़िया सा profit हो, चलिए देख लीजे, आप ये चार्ट देखि बार-बार, वो कौनसे ये line है, देखो ये, जिसमें आगे भी इसने support लिया था, जब ये पीछले से up आये था, तब भी इसने support लिया, तो मैं क्या, इसा सोच रहा हो कि इस बार भी ये इस line को touch करे, चो ये जो पहला support line होगा, वो हमारी ये trend line होगे, और जो हमारी दूसरी support line है, वो कौन से हो गई, 31,26 और थर्ड वाली तीन अजा, मिंस कि ये दोनों के बीच में अगर कहीं मेरे को मिल जाए, तो ये बहतरीन opportunity होगी long term में invest करने के लिए, मिंस कि अगर आपको buying opportunity के लिए zone बनाना हो, तो आप कौन से बनाएंग, मिंस कि ये तीनों line को जोड़के मे एक zone बनाए, तो वो zone बनता है, 3150 से लेके तीन अजाग तक, मिंस कि इस कहीं range में आपको मिल जाए, और वहाँ से आपको लगए कि यहाँ से reversal होगा, तब आप उसमें long term के लिए एक बढ़िया सी opportunity दोन सकते हो, भाई करने के लिए, ऐसे ही video हम हर रोज अर दिन लेते हाथे सो अभी तता आपने हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और अपने फ्रेंड और फेमिले के साथ सेर भी किया कीजिए, और आपको भी किसी stock के बारे में query है, तो आप हमें comment box में comment करके बता सकते हैं, हम उस पे एक detail video हैंगे, चलिए मिलते हैं अपने next video में, तब तक के लिए टटाग, बुडबाई, जोई इन